वित मंत्री निर्मला सीतारमन ने लोगसभा में मोदी सरकार के दूसरे कार्यकाल का दूसरा बजट पेश कर दिया है इस बजट में वित मंत्री निर्मला सीतारमन ने कई बड़े ऐलान किये हैं आईए जानते हैं क्या हैं ये बड़े ऐलान किसानों को सौगा किसानों की आये दोगुना करने का 2022 तक लक्ष 11 करोड किसान फसल बीमा योजना खेती मचली पालन पर जोर PM कुसुम योजना के तहट 20 लाग किसानों को मिलेंगे सोलर पंप महिलाओं के लिए धन लक्ष्मी योजना होगी शुरू चलेगी किसानों के लिए रेल को बढ़ाया जाएगा रेल, सडक और हवाई यातायात सेवा के लिए एलान पीपीवी मॉडल से स्टेशनों के पुनर विकास की चार पर योजना होगी शुरू प्रधान मंत्री ने अर्थ गंगा की अवधार्ना रखी है नदी किनारों पर आर्थिक क्रिया कलापों को बढ़ावा देने के लिए योजना शुरू होगी उडान स्कीम को बढ़ावा देने के लिए 100 नए वायुपत्तन का निर्माण होगा राष्टिय गैस ग्रिड को मौझूदा 16,200 किलोमीटर से बढ़ा कर 27,000 किलोमीटर तक पहुचाने का प्रस्ताव तेजस एक्सप्रेस जैसी निजी ट्रेने चलेंगी राजमार्गो के विकास में तेजी लाई जाएगी मानव रहित रेल फाटको को खत्म किया गया 550 स्टेशनों पर वाई-फाई को शुरू किया गया रेलवे की खाली जमीन पर सौर उड़जा उत्पादन की पहल की जाएगी 27,000 किलोमीटर के ट्रैक को इलेक्टरिक किया जाएगा मुंबई से एहमदबाद के बीच हाई-स्पीड ट्रैन के कारे में तेजी लाई जाएगी आई कर दरो में बदलाओ 5,000,000 तक किया आई पर कोई कर नहीं 5,000,000 से 7,000,000 तक किया आई पर 10 फीसिदी की दर से कर गाई पर तीस फीसिदी की दर से कर नई टेक्स लैब की दरे वेकलपिक रखी गई है वीडियो डेस्क अमरुजाला.com अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें अगर आप बनना चाहते हैं डिजिटल मीडिया के धुरंदर तो हिस्सा बनिए देश के सबसे बड़े हिंदी अक्वार का अमर उजाला ग्रूप का मीडिया स्कूल तारोहन मीडिया स्कूल यानि टैम्स दे रहा है सुनेहरा मौका एक साल के डिजिटल कोर्स में सीखी पत्रुका दी था कंटेंट, मार्केटिंग और प्रोडक्ट की बारी कियां कोर्स में सफल हुए छास्त्रों को मिलेगा प्लेस में जादा जानकारी के लिए संपत करें